इस समय हमारे साथ जयपुर में न्यूरोथेरेपिस्ट डॉक्टर है, उनसे बात करते हैं। सर, सबसे पहले तो अपना परिचय दें और कहाँ से पधारे हैं आज आप जयपुर में?
नमस्कार सर, मेरा नाम सुनील वर्मा और मैं उदयपुर से आया हूँ आज जयपुर। हमारे पूरे राजस्थान के जो वरिष्ठ जो न्यूरोथेरेपिस्ट हैं अलग अलग जगह से, उन सभी की आज हमारी न्यूरोथेरेपी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जो हमारी एक संस्था है, उसके बेहाफ पे हमने आज हमने आज यह मीटिंग की है, जिसमें कि राजस्थान में न्यूरोथेरेपी को कैसे आगे लोगों तक इसको फैलाना है। प्लस न्यूरोथेरेपी की ऐसी पद्धति है जिसमें कि बीमारियों से तो लोग निजात पाते हैं, प्लस जो आज के सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बेरोज़गारी, जिसमें बहुत से लड़के लड़कियां बेरोज़गार हैं अच्छी अच्छी पढ़ाई करके, तो उन बच्चे बच्चियों को कैसे न्यूरोथेरेपी का कोर्स करवाया जाए ताकि वो इस कोर्स को करके अपना एक अच्छे सही ढंग से सुचारू रूप से अपना रोज़गार भी शुरू कर सकते हैं, एक अच्छी इनकम का सोर्स भी है और अच्छे अच्छे लोगों से, बड़े जो वरिष्ठ लोग हैं उनसे अपनी न्यूरोथेरेपी के थ्रू अपनी अच्छी जान पहचान होती है ताकि समाज में अपना नाम अच्छा कर सकें।
डॉक्टर साहब, आपने बताया कि इसमें हर बीमारी का इलाज, इसमें मेन कौन कौन सी बीमारियों का आप इलाज करते हैं? और एक आपने कहा कि जो आज बेरोज़गारी फैली हुई है, जो युवा है, तो उन युवाओं को आज किस प्रकार से रोज़गार देते हैं? जो बेरोज़गार युवा है वो आपसे जुड़ना चाहें, आपकी थेरेपी सीखना चाहें तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, ये बताइए आप।
सबसे बड़ी बात बेरोज़गारी दूर ऐसे होती है कि न्यूरोथेरेपी का कोर्स बहुत ही अच्छा है और किसी भी जैसे आर्ट्स के स्टूडेंट भी इसको कर सकते हैं। मतलब इसकी पढ़ाई जो हमारे गुरुजी ने इसको इतना इजी गोइंग कर दिया है कि किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी बच्चे को अपन बहुत अच्छे से इसको समझा सकते हैं। न्यूरोथेरेपी क्या है? न्यूरोथेरेपी में बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं या ग्लैंड्स हैं उनकी वजह से जो प्रॉब्लम आती है, केमिकल नहीं बनते या कोई ऑर्गन हाइपो है, हाइपर है, तो न्यूरोथेरेपी शरीर के विभिन्न अंगों पे जैसे अलग अलग जगह प्रेशर देती है, उसमें कुछ सेकंड प्रेशर देना होता है, कुछ टाइमिंग है, तो पर्टिकुलर जो ऑर्गन्स और ग्लैंड्स हैं उनको एक्टिवेट करती है और जो केमिकल बॉडी के अंदर बनते नहीं है या कम बनते हैं बनने शुरू हो जाते हैं, जिससे कि दवाई भी बंद हो जाती है। तो इसमें लगभग दांतों को छोड़ के किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो उसको परमानेंट ठीक किया जाता है, वापस बार बार रिपीट नहीं होती।
नहीं, कोई युवा ये कोर्स करना चाहे तो ये कोर्स कितने टाइम का होता है?
युवा कोर्स करना चाहिए, अगर पूरा कोर्स अगर इसको प्रोफेशनल अगर करना चाहते हैं तो लगभग ढाई साल टाइम देना पड़ता है, जिसमें लगभग पहले छः महीने जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है, उसके बाद में फिर न्यूरोथेरेपी क्या है, उसके ट्रीटमेंट के क्या फंक्शन है, फिर थोड़ा जैसे फिजियोलो एनाटॉमी फिजियोलॉजी है, बॉडी स्ट्रक्चर क्या है, ऑर्गन्स क्या है, उनके केमिकल क्या हैं, लगभग अलग अलग जो तीनों चीज़ों को पढ़ाया जाता है। उसके बाद में फिर उनका एग्ज़ाम होता है, तो फिर अपने लेवल पे वो अपना सेंटर शुरू कर सकते हैं।
नहीं, जो मरीज आपसे जुड़ना चाहिए, ये थेरेपी लेना चाहिए, तो उसकी बीमारी के अकॉर्डिंग उसको थेरेपी लेनी पड़ती है या उसका कोई समय होता है उतने समय तक आपको थेरेपी लेनी पड़ेगी?
अलग अलग हैं, जैसे पेशेंट को कितने टाइम से प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है, जैसे एक दर्दें हैं तो वो कुछ एक दिनों में दर्द निकल जाते हैं। अगर किसी को बीमारी है, जैसे अस्थमा है, पैरालिसिस है, थायराइड की प्रॉब्लम है, उन बीमारियों में थोड़ा अगर क्रॉनिक है तो उनमें थोड़ा टाइम देना पड़ता है, लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं किसी को, जैसे दो महीने, चार महीने, छः महीने में प्रॉब्लम लगभग काफ़ी ठीक हो जाती है। और जो हेल्दी पेशेंट हैं, जैसे आज के टाइम में योगा करते हैं, जिमिंग करते हैं, तो जो हेल्दी लोग हैं वो भी ये थेरेपी ले सकते हैं, क्योंकि मेटाबॉलिक सिस्टम को बहुत अच्छा करती है, ऑक्सीजन लेवल को बहुत अच्छा बढ़ाती है, ब्लड सर्कुलेशन इससे प्रॉपर रहता है, तो क्लॉटिंग फैक्टर ज़्यादा नहीं होंगे तो हार्ट अटैक के डर नहीं रहेंगे, पैरालिसिस का डर नहीं रहेगा, बीपी की प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। तो ये हेल्दी रहने के लिए भी ये थेरेपी ले सकते हैं।
नहीं, सुनने में यह है कि आपकी थेरेपी में कैंसर का इलाज भी है, तो कौन से स्टेज में कैंसर का इलाज है क्या इस थेरेपी में?
हाँ बिल्कुल है सर, बिल्कुल लास्ट स्टेज तक तो अपन नहीं बोल सकते, लेकिन अगर कैंसर किसी पेशेंट को हुआ है और उसकी फर्स्ट या सेकंड स्टेज है तो उसमें कैंसर पे काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले हैं काफ़ी सेंटरों में। जैसे हमारे पास भी एक या दो पेशेंट हैं ऐसे, मेरे को लगभग बीस साल हो गए थेरेपी करते हुए, तो जिसमें एक प्लास्टिक एनीमिया की एक पेशेंट हमारे पास आई थी, उसके ब्लड सेल बिल्कुल लो थे, तो हमने उसका पूरा ट्रीटमेंट किया, उसकी पूरी फाइल है, रिपोर्ट्स हैं, और वो आज बिल्कुल ठीक है।
डॉक्टर साहब, हमारे चैनल के माध्यम से आप दर्शकों को क्या बताना चाहोगे, जो युवा इस समय आपको देख रहे हैं, जो बेरोजगार हैं या जो मरीज हैं, जो थेरेपी लेना चाहें, उनको आप क्या संदेश देना चाहोगे?
सबसे पहले तो मैं उन लोगों को ये मैसेज देना चाहूँगा कि सबसे पहले काम, दिनचर्या सब चलती हैं, लेकिन सबसे पहले हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए। खाना पीना सही समय पे, रूटीन अपना बहुत अच्छा रखना चाहिए, हेल्दी चीज़ें खानी चाहिए। उसके बाद में अगर कोई प्रॉब्लम होती है, इमरजेंसी है, उसके लिए आप एलोपैथी में जाना पड़ता है। बाकी अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो उसके लिए योगा, न्यूरोथेरेपी, ये चीज़ अपन ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा, आज एक और बहुत बड़ी चीज़ है, कुछ हमारे न्यूरोथेरेपी के कुछ ऐसे लोग हैं जो कि इस थेरेपी को एक साइंस है, ये थेरेपी, इसमें केमिकली इफ़ेक्ट होता है, किस प्रॉब्लम में क्या पॉइंट देने हैं। तो कुछ लोग आज ऐसी चीज़ें फैला रहे हैं कि कुछ बच्चों को पंद्रह दिन का कोर्स करवा रहे हैं, महीने का कोर्स करवा रहे हैं, उन बच्चों को ये भी पता नहीं होता इस पॉइंट का क्या साइड इफ़ेक्ट है या क्या गड़बड़ करेगी। तो वो कुछ एक पैसों के लालच में कोई तीस हज़ार का कोर्स करवा रहा है, कोई पंद्रह हज़ार का कोर्स करवा रहा है, लेकिन वो चीज़ गलत है। तो जो लोग इस थेरेपी से जुड़ते हैं सबसे पहले वो कंफर्म कर लें कि थेरेपी देने वाला कितना अच्छा है, कितने टाइम से कर रहा है, उसको एक्सपीरियंस है या नहीं, या बिना तजुर्बे वाले से अगर अपन जुड़ते हैं तो ये थेरेपी उसके लिए फिर सही नहीं है।
डॉक्टर साहब, आपने इतनी जान अच्छी जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया सर, मैं NEWS 18 RAJASTHAN एटी का बहुत बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने आज हमें न्यूरोथेरेपी जो हमारी पूरे राजस्थान लेवल की जो संस्था है जिसमें हम सब जुड़े हैं, उनको आज आप लोगों के पास पहुंचने के लिए हमें आपसे जोड़ा, आप तक हमें पहुंचाया, उसके लिए बहुत बहुत आभार। Thank you.
इसी प्रकार देखते रहिए NEWS 80 RAJASTHAN। Camera journalist Sanwal Punia के साथ जयपुर से बजरंग सिंह शेखावत।